अगर आप इस साल 2023 में अपने लिए एक सही mutual fund सेलेक्ट करना चाहते हैं तो best mutual fund सेलेक्ट कैसे करें, ये बहुत मुश्किल टास्क है आज के टाइम में, जहां लगभग 50 प्लस कैटेगरी है mutual fund में। स्पेशली न्यू इन्वेस्टर जो लोग अभी नए हैं और mutual fund में एंट्री लेना चाहते हैं, बट उनको ये नहीं पता कि सही mutual fund सेलेक्ट कैसे करना है। Large cap, mid cap, small cap, multi cap, flexi cap और भी बहुत सारे फंड्स के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। और बहुत लोग ऐसे भी हैं जो आज के टाइम में किसी के अप्रोच करने से या फिर किसी से मोटिवेट होकर जिस mutual fund का रिटर्न अच्छा दिखा उसमें इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन उसके अलावा कुछ और नहीं पता होता, जैसे कि फंड के पास्ट परफॉर्मेंस और हिस्ट्री के बारे में। तो आज के टाइम में बहुत लोग ऐसे जो mutual fund में इन्वेस्ट तो करना चाहते हैं बट उनको सही गाइडेंस नहीं मिलती। इवन मुझे बहुत लोगों के कॉमेंट्स भी आए हैं कैसे mutual fund में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करें। तो अगर आप भी उनमें से एक हैं तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। इस वीडियो के जरिए आप एक सही mutual fund अपने लिए चूज कर सकेंगे इस साल 2023 में। दोस्तों, mutual fund लेने से पहले आपको देखना है कि आपकी एज कितनी है और आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, यानी कि आप किस वजह से आप अपना mutual fund में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, पर्पस क्या है। सबसे जरूरी और ध्यान देने वाली बात, आप किसी भी एज में हैं, कोशिश यही हमेशा करनी चाहिए कि हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि देखा जाए तो mutual fund में हमेशा लॉन्ग टर्म में ही अच्छा पैसा बनाए और कंपाउंडिंग इंटरेस्ट का असर तभी दिखेगा जब लॉन्ग टर्म के लिए अपने पैसे को मार्केट में होल्ड करके रखेंगे। तो अगर आपको अपनी इन्वेस्टमेंट करने का पर्पस क्लियर हो गया है तो उसके बाद mutual fund सेलेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको जो जरूरी चीज देखना है वो है रिटर्न। और ये रिटर्न एक साल दो साल का नहीं देखना है, क्योंकि एक साल और दो साल में मार्केट में बहुत अप्स एंड डाउन होते हैं, तो हमेशा पाँच साल या उससे ऊपर का ही रिटर्न देखें। इसके बाद जो हमें देखना है कंपनी का एयूएम यानी कि फंड साइज। जिस mutual fund का फंड साइज एक हज़ार करोड़ से ज़्यादा हो उसी फंड को आप अपने कैटेगरी में रखें, उसी को आप सेलेक्ट करें, क्योंकि ज़्यादा कैपिटल्स वाले फंड जो मार्केट के अप्स एंड डाउन है उसको अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि जिस फंड का एयूएम साइज ज़्यादा है उसका रिटर्न भी काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि ऐसा बहुत देखा गया है कि जिस mutual fund का फंड साइज भी ज़्यादा है लेकिन उसका रिटर्न उतना अच्छा नहीं मिला है। इस लिस्ट में अगली चीज़ जो हमें देखनी जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है एक्सपेंस रेशो, यानी कि जो mutual fund आप ले रहे हैं उसका एक्सपेंस रेशो क्या है, यानी कि उस mutual fund को मैनेज करने का कंपनी आपसे खर्चा कितना ले रही है। तो हमेशा कोशिश यही करें कि जो mutual fund आप सेलेक्ट कर रहे हैं उसका एक्सपेंस रेशो एक परसेंट से कम ही हो, जितना कम होगा उतना ही अच्छा रहेगा आपके लिए। उसके बाद इस लिस्ट में कंपनी का अल्फा देखना है, तो अल्फा जितना हाई रहेगा अपने लिए वो बेस्ट रहेगा। फिर उसके बाद हमें बीटा देखना है, अगर बीटा नियरली एक है या फिर उससे ऊपर है तो वो सही रहेगा अपने लिए, उसको अपने लिस्ट में रख सकते हैं। साथ ही साथ हमें शार्प रेशो देखना है, शार्प रेशो एक या उससे ऊपर है that means कि रिस्क मैनेजमेंट सही है। तो अगर आपने सारे फैक्टर्स को देख लिया है तो इसी के आधार पर आप सही mutual fund आप चूज कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि अगर आप अपना mutual fund का पोर्टफोलियो बना रहे हैं और आप एक बिगिनर हैं, सपोज आपको छः हज़ार रुपये mutual fund में डालना है, तो आप अपने mutual fund पोर्टफोलियो में एक स्मॉल कैप रखें, एक मिड कैप रखें और एक लार्ज कैप रखें। जो आपको लिस्ट मैंने बताया उसके आधार पे आप ये तीन mutual fund आप चूज कर सकते हैं, जिसमें आप दो दो हज़ार रुपये करके इक्वली आप छः हज़ार रुपये का जो एस I P उसे आप स्टार्ट कर सकते हैं। यानी कि दो हज़ार रुपये आप स्मॉल कैप में डालें, दो हज़ार रुपये आप मिड कैप में डालें और दो हज़ार रुपये आप लार्ज कैप में डालें। तो इस तरीके से अपना पोर्टफोलियो बनाएं और दो दो हज़ार रुपये करके तीनों फंड में आप निवेश करें। इसी के आधार पे और जो मैंने आपको फैक्टर्स बताए हैं, कौन-कौन से फैक्टर्स आपको देखना है, तो मैंने अपने रिसर्च के हिसाब से इन तीनों कैटेगरी के एक एक mutual fund को मैंने शॉर्टलिस्ट किया हुआ है, जिसमें अगर आप चाहें तो अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। अदरवाइज आपको कोई और भी फंड पसंद है, अगर आप खुद से सेलेक्ट कर सकते हैं तो आप उसमें अपना इन्वेस्टमेंट इस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। क्योंकि ये तीनों कैटेगरी के जो mutual fund है, मैंने इनके अलग-अलग फंड के साथ मैंने कंपेयर किया। उसके बाद जो best mutual fund निकल कर आया, मैं mutual fund के बारे में मैं आपको यहाँ पे सारी चीज़ें बताता हूँ। अगर आपने कोई दूसरे mutual fund के बारे में स्टडी किया है, अगर उसके बारे में रिसर्च किया है, तो आप उसके साथ भी इसका कंपेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे स्मॉल कैप फंड की। तो स्मॉल कैप फंड कैटेगरी के अंदर जिस फंड को मैंने सेलेक्ट किया है वो है क्वांट स्मॉल कैप फंड। इसी को मैंने क्यों शॉर्टलिस्ट किया है अभी आपको पता चल जाएगा। इस फंड का जो फंड साइज है एज ऑफ now 2580 करोड़। तो इस फंड ने जो रिटर्न्स दिया है लास्ट फाइव ईयर में 24.51% का रिटर्न्स दिया है। थ्री इयर्स की बात करें तो 56.34% का रिटर्न्स दिया है। शार्प रेशो इसका 1.48 है, यानी कि ये फंड रिस्क को काफ़ी अच्छे तरीके से मैनेज कर रही है। बीटा की बात करें तो 0.93% है और अल्फा 22.97 है। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर इसका जो एक्सपेंस रेशो है 0.62% है। एग्जिट लोड 1% अगर आप एक साल से पहले इस फंड से एग्जिट करते हैं तो। मिनिमम एसआईपी आप इसमें एक हज़ार रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं और लमसम करना चाहें तो इसमें आप पाँच हज़ार रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों इसके आसपास के दो और फंड है स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर। एक है आपका SBI small cap fund, second आपका है Nippon India small cap fund. तो अगर आप क्वांट स्मॉल कैप फंड में निवेश नहीं करना चाहते हैं तो आप इसके जगह पे आप निप्पॉन इंडिया या फिर आप SBI small cap fund में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, वो भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। तो बात करें मिड कैप फंड की, तो इस लिस्ट में भी मैंने क्वांट मिड कैप फंड को रखा हुआ है, क्योंकि इसको ईटी मनी ने जो रैंक दिया है सेकंड नंबर का रैंक दिया आउट ऑफ ट्वेंटी में। इस फंड का जो फंड साइज है एक हज़ार दो सौ तिहत्तर करोड़ है। इसका रिटर्न्स देखा जाए तो पाँच साल का 20.97% का रिटर्न्स है। थ्री इयर्स का जो रिटर्न है 39.43% का रिटर्न है। बात करें इसके रिस्क मेजर्स का तो शार्प रेशो इसका 1.38 है, बीटा इसका 0.82 है, अल्फा इसका 14 है और एक्सपेंस रेशो 0.63% है। अब देखते हैं तीसरे कैटेगरी को, यानी कि लार्ज कैप। लार्ज कैप में जिस फंड को मैंने अपने लिस्ट में रखा है उसका नाम है Canara Robeco blue chip equity fund. इसको ईटी मनी ने जो रैंक किया है फर्स्ट आउट ऑफ 26। इस फंड का जो फंड साइज है आठ हजार आठ सौ करोड़ का है। इस फंड ने जो रिटर्न्स दिया है लास्ट फाइव ईयर में 14.61 परसेंट का और थ्री इयर्स का जो रिटर्न है 17.7 परसेंट का है। रिस्क मेजर्स की बात करें तो इसका जो शार्प रेशियो है 0.74 परसेंट है, बीटा इसका 0.86 है, अल्फा इसका 2.37 है। इस फंड का जो होल्डिंग्स है सेक्टर्स वाइज फाइनेंशियल में 36 परसेंट है, टेक्नोलॉजी में 10 परसेंट है, कंज्यूमर स्टेपल्स में 9 परसेंट के अराउंड इसकी होल्डिंग्स है। अगर टॉप फाइव होल्डिंग्स की बात करें तो H D F C bank limited में 10 परसेंट के अराउंड है, आईसीआईसीआई बैंक में 10 परसेंट के अराउंड है, इन्फोसिस में 7 परसेंट है, रिलायंस इंडस्ट्री में 6 परसेंट है और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में नियर अबाउट साढ़े चार परसेंट है। इस फंड का सबसे अच्छी बात यह है कि इसका जो एक्सपेंस रेशियो है काफ़ी अच्छा है, ओनली zero point four two percent है। इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट एसआईपी के रूप में आप हज़ार रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं और लमसम स्टार्ट करते हैं तो मिनिमम पाँच हज़ार रुपये तक स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरे रिसर्च के हिसाब से तीनों कैटेगरी के काफ़ी अच्छे mutual funds हैं। अगर आप चाहें तो इसको अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। मैं ये नहीं कहता कि आपको इसी फंड में निवेश करना है, अगर आपको कोई दूसरा फंड समझ में आता है तो उसमें अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि आप mutual fund में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करें, क्योंकि आज के टाइम में निवेश करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आपको शेयर मार्केट की ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो mutual fund सबसे बेस्ट तरीका हो सकता है इन्वेस्टमेंट का, जिसमें आपको आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा वेल्थ क्रिएट करके देगा और सही तरीके का mutual fund चूज करके आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और आज के डेट में जो निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं उनको ये वीडियो जरूर शेयर करें। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।